नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका defence gallery में। आज हम इस वीडियो में दोस्तों आपको इतनी सारी चीज़ें, इतनी न्यू टेक्नोलॉजी के बारे में बताने वाले हैं जो कि आपने शायद इससे पहले नहीं सुन के रखी। इस वीडियो को मैं चाहता तो कल बना सकता था, लेकिन हमने इस पर रिसर्च में थोड़ा खुद को टाइम दिया और अब जब आपके लिए ये वीडियो आया है तो आपने अगर इस टॉपिक पे कहीं कोई वीडियो देखा भी होगा तो मैं डैम श्योर हूँ कि आपको इस वीडियो में कुछ एक्स्ट्रा एडेड वैल्यू ज़रूर मिलेगा। HAL ने यहाँ पे दोस्तों बिल्कुल ही मतलब धुआंधार परफॉर्मेंस आप इसको कह सकते हैं जो HAL ने दिया है। HAL ने इतने फ्यूचरिस्टिक प्रोजेक्ट्स को इस बार aero india में शोकेस किया है जिसकी तारीफ तो बनती ही बनती है। हालांकि इस जगह HAL की सिर्फ तारीफ करना उचित नहीं रहेगा। इसके साथ साथ न्यू स्पेस रिसर्च टेक्नोलॉजीज जो वो कंपनी है, ये एक नया स्टार्टअप है बेसिकली बेंगलुरु बेस्ड, जो कि HAL के साथ मिलकर इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहा है, जो भी आज हम डिस्कस करने वाले हैं। और न्यू स्पेस अगर आपको लगता है कि अरे यार ये तो कोई नई कंपनी है, पता ना इनका प्रोजेक्ट कुछ भी हो, फ्यूचर में सक्सेस होगा नहीं होगा, तो मैं आपको बता दूं कि इंडियन आर्मी डे के दौरान आपने जो स्वॉर्म ड्रोन्स देखे थे वो इंडियन आर्मी ने इसी प्राइवेट कंपनी के साथ मिलके बनाई थी और रिकॉर्ड टाइम में यानी कि चार छः महीने में ही इस कंपनी ने इस तरह का ड्रोन डेवलप करके रेडी कर दिया था जो कि एक स्वॉर्म ड्रोन की तरह काम कर सकता है। और आपने देखा कि इंडियन आर्मी 75 की क्वांटिटीज़ में करंटली उसे यूज़ भी कर रही है। तो इस कंपनी की कैपेबिलिटीज़ पे अब शक नहीं करना चाहिए क्योंकि इन्होंने काम करके भी दिखाया है। तो अब आते हैं अपने आज के वीडियो पे और बात करते हैं HAL ने क्या किया है न्यू स्पेस के साथ मिलके। तो यहाँ पे आपने aero india में ये एक स्पेशल फोटो आ रही है जो कि बिल्कुल ही शानदार फोटो इसे आप कह सकते हैं। इसमें आपको तेजस ऊपर फाइटर जेट दिख रहा है, नीचे आपको एक फाइटर जेट या छोटे ड्रोन टाइप की एक चीज़ दिख रही है जिसे कि CATS वॉरियर का नाम दिया गया है। इसके अलावा ऊपर आपको तेजस में कई सारी मिसाइल्स टाइप की चीज़ें दिख रही हैं। वो सारे के सारे मिसाइल्स नहीं है एक्चुअल में पूरी तरीके से, क्या है वो हम डिस्कस करेंगे। तो ये सारी चीज़ें जो तेजस में लगी हैं और जो नीचे रखी हुई हैं, इसे तेजस ने नाम दिया है CATS का। CATS यानी कि CATS, ये बिल्ली वाला कैट नहीं है बल्कि इसका फुल फॉर्म है Combat Air Teaming System. ये सिस्टम क्या है और ये कितना फ्यूचरिस्टिक है, इतना फ्यूचरिस्टिक है कि आप समझिए कि अमेरिका, रशिया, चाइना, फ्रांस, दुनिया की किसी भी कंट्री ने ये सब ध्यान ही नहीं दिया जो इंडिया ने कर दिखाया है। तो शायद लिमिटेड रिसोर्सेज होने की वजह से इंडिया ने इस तरह के कॉन्सेप्ट को डेवलप किया है, जो कि सच में बहुत गर्व की बात है कि दुनिया में बाकी देश अब हमसे सीखेंगे। और अगर हमने ये प्रोजेक्ट बाकियों से पहले कंप्लीट कर लिया तो मैं लिख के दे रहा हूं कि वो दिन दूर नहीं जब रशिया, अमेरिका और चाइना तो नहीं होगा, या फिर इसराइल जैसे देश भी भारत से इक्विपमेंट्स को खरीदे, ये प्रोजेक्ट बस सक्सेसफुली डेवलप हो जाए। तो इस प्रोजेक्ट में वन बाय वन करके डिस्कस करते हैं। तो ये जो आपको CATS वॉरियर दिख रहा है, ये जो है CATS वॉरियर, ये बेसिकली एक तरीके का ड्रोन है। इसकी बनावट देख के आप साफ समझ सकते हैं कि ये किसी भी फाइटर जेट की तुलना में आधे से भी ज़्यादा छोटा है।
साथ ही साथ इसका लुक देख के आपको पता चल रहा होगा कि इसका जो डिज़ाइन है वो काफ़ी स्टेल्दी है, क्योंकि इसमें जो वेपन रखा गया है वो भी एक वेपन बे के अंदर रखा गया है जो कि बंद हो जाता है। तो इस पे रडार की किरणें जो है वो पड़ती तो है लेकिन वो टकरा के वापस नहीं जाती, तो इसलिए रडार इसे पकड़ नहीं पाता है। तो ये इस CATS वैरियर की खासियत है। इससे क्या होता है, तो बेसिकली इस तरह के कई सारे CATS वैरियर या आप ड्रोन समझिए फिलहाल के तौर पे, तो कई सारे इस तरह के बड़े ड्रोन जो है वो तेजस के साथ मिलके चलेंगे। एक फाइटर जेट होगा और मान लीजिए आप पांच इस तरह के ड्रोन के साथ जा रहे हैं, और फिर जब आप एनिमी टेरिटरी में पहुंचते हैं तो क्योंकि ये छोटा होता है, स्टेल्दी होता है, तो एनिमी पकड़ नहीं पाता है इसे। फाइटर जेट से ज़्यादा टफ इवन इसको पकड़ना हो जाता है। और उसके बाद इसमें लगे हुए आपको वेपन दिख रहे होंगे। देखिए इसमें एक साइड जो वेपन आपको दिख रहा है इस समय, ये है डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया सौ। ये एक एंटी एयरफील्ड वेपन है जिसमें हाई एक्सप्लोजिव का उपयोग किया जाता है और इस वेपन की ही रेंज 100 किलोमीटर्स तक की है। इस वेपन को छोड़ता है और ये वेपन जो है ये इस तरह का दो वेपन ये ड्रोन कैरी कर सकता है। एक जिस तरीके का आपको इस साइड दिख रहा है और सेम इसी तरीके से इसके ऑपोजिट साइड में भी एक ये मिसाइल लगी होती है। तो दो तो इसमें कंफर्म लगी है ये मिसाइल, हो सकता है फ्यूचर में और भी लग जाए। तो ये इस तरह से आप दो मिसाइल्स को इसमें कैरी करके जाते हैं और इस तरीके के ड्रोन्स के थ्रू आप एनिमी टेरिटरी में घुस के अटैक करते हैं। इसका क्या फ़ायदा होगा ये बताने से पहले मैं इसकी थोड़ी सी खासियत बताता हूँ। ये जो CATS वैरियर है, ये जो CATS वैरियर है या ये ड्रोन है, इसकी जो स्पीड है मैक्सिमम वो क्रूजिंग स्पीड है इसकी पॉइंट सेवन मैक की, यानी ये लगभग साढ़े सात सौ किलोमीटर प्लस की रफ्तार में चलता रह सकता है, एक ही स्पीड बना के कंटिन्यू चल सकता है। तो हाई स्पीड इसकी आप समझिए पॉइंट एट मैक से कम की नहीं होगी, जो कि एक ड्रोन के लिए काफ़ी अच्छी मानी जा सकती है। इसका रेंज भी आप कम मत समझिए, 800 किलोमीटर दूर तक की इसकी रेंज है, तो 800 किलोमीटर काफ़ी है, मतलब पाकिस्तान तो दो बार तीन बार कवर हो जाएगा इतने में, और चाइना के भी किसी पार्ट को आप लगभग कवर कर लेंगे अपने बॉर्डर एरिया से अगर इसे उड़ान भरवाते हैं तो। तो ये बेसिकली आपका हो गया इसकी रेंज के हिसाब से और स्पीड के हिसाब से आप देखते हैं कि ये काफ़ी उम्दा है। इसके अलावा एंड्योरेंस 80 मिनट्स की है, तो 80 मिनट्स किसी भी मिशन के लिए काफ़ी सफिशिएंट होते हैं। बालाकोट का जो मिशन था वो टोटल 15 से 16 मिनट में ख़त्म हो गया था, टेक ऑफ से लेके लैंडिंग तक। तो 80 मिनट्स एक अच्छा टाइम है। इसका मैक्सिमम टेक ऑफ वेट है करंट में 1300 केजी का, जो कि फ़िलहाल के तौर पे आप इसे सफिशिएंट समझ सकते हैं। पेलोड इसमें मैक्सिमम अभी 250 केजी तक का लग सकता है, जो कि फ्यूचर में अपग्रेड किया जाएगा। तो ये बेसिकली इसकी खासियत हो गई। अब इस CATS वैरियर से मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आप अटैक कर सकते हैं। बात की जाए इसका फ़ायदा क्या होगा और इसे कैसे कंट्रोल किया जाएगा, तो जैसा मैंने बताया कि एक फाइटर जेट के साथ सपोज करिए पांच अगर इस तरह के ड्रोन्स को आप लेके उड़ रहे हैं, तो वही एक फाइटर जेट में बैठा हुआ पायलट अपने फाइटर जेट को भी कंट्रोल करेगा, इन पांचों को भी कंट्रोल करेगा।
इनके वेपन्स को वही पायलट फायर कर सकता है, उसके पास ये आज़ादी होगी। इससे फ़ायदा क्या होगा? क्या इसको लेके दुश्मन टेरिटरी में आप घुस गए तो क्या वो आपको रोक नहीं पाएगा? तो पहली बात तो ये कि ये अकेला नहीं है, इसके साथ और भी वेपन्स हैं। दूसरी बात कि किसी केस में मान लीजिए आपने अपना फाइटर जेट पीछे रखा है, इन ड्रोन्स को आपने आगे रखा है और दुश्मन का एयर डिफेंस सिस्टम बहुत अच्छा है और आपके पाँच में से एक दो इस तरह के सिस्टम गिर भी गए, तो भी आप समझिए कि इस तरह का सिस्टम अगर गिर भी जाता है तो भी आपका सिर्फ एक या दो ड्रोन नुकसान होता है। आपके फाइटर जेट की तुलना में मात्र टेन परसेंट का नुकसान। सिर्फ फाइटर जेट लेके जाते हैं तो आपका नुकसान बहुत बहुत ज़्यादा होता है, साथ ही साथ पायलट भी उसमें आपका मर सकता है, जो कि मतलब जान की कीमत तो कुछ होती ही नहीं है। तो फाइटर जेट भी आपका अस्सी सौ मिलियन का फाइटर जेट गया, साथ ही साथ आपका असेट जो मेन असेट था पायलट वो भी चला गया। इसमें क्या है, आपका पायलट भी सुरक्षित है और साथ ही साथ आपको नुकसान भी कम होगा, क्योंकि ये ड्रोन सस्ते होते हैं बहुत ज़्यादा, मतलब किसी फाइटर जेट की टेन परसेंट कॉस्ट पे इन्हें डेवलप किया जा सकता है। इसके अलावा इन्हें मारना इतना आसान नहीं है जितना आसान आप समझ रहे हैं, क्योंकि इनकी पूरी टीम होती है, जैसा कि नाम है इनका Combat Air Teaming System. इस टीम में क्या है, तो अब आप देखिए कि तेजस की फोटो में आपको ऊपर दिख रहे होंगे कई तरह के मिसाइल्स टाइप की चीज़ें, इनको वन बाय वन करके समझते हैं। इसमें सबसे पहले आपको सबसे किनारे वाली मिसाइल दिख रही होगी कैट्स हंटर। ये मिसाइल एक एयर ब्रीदिंग मिसाइल दिख रही है, जिसमें कि आपको दिख रहा है कि एयर ब्रीथ करने के लिए सेक्शन बनाया गया है। सेम इसी तरह की क्रूज मिसाइल जो राफेल में लगी हुई है स्कैल्प, वो भी है। अब ये कंप्लीटली मिसाइल है या फिर इसमें ड्रोन्स की भी कुछ खासियत है, ये अभी हंड्रेड परसेंट नहीं कहा जा सकता। फिलहाल इसके लुक्स को देख के ऐसा लगता है कि ये ज़्यादातर यही चांसेस है कि ये एक air to surface cruise missile की तरह काम करेगा। जिस तरीके से आपको स्कैल्प मिसाइल दिखती है बिल्कुल उसी तरीके से। कुछ दिनों पहले ही मैंने तेजस वाली वीडियो में बताया था कि भारत ब्रह्मोस के अलावा भी हो सकता है कोई मिसाइल डेवलप करे, और देखिए हमारे पास ये न्यूज़ आ गई। इस मिसाइल की रेंज की बात करते हैं तो करंट में ऐसा सुनने में आ रहा है कि 200 प्लस किलोमीटर्स की इसकी रेंज होगी, जो कि ऑब्वियस है भविष्य में बढ़ाई जाएगी, लेकिन करंट में इस रेंज के साथ ये मिसाइल बहुत उम्दा दिख रही है। आप कहेंगे ब्रह्मोस है तो इसकी ज़रूरत क्या है, तो ब्रह्मोस के तुलना में दोस्तों ये मिसाइल बहुत बहुत ज़्यादा स्टेल्दी होगी, जो कि आज के समय में बहुत ज़रूरी हो गया है, क्योंकि आप किसी भी दुश्मन के पास देखते हैं तो धीरे धीरे रडार की टेक्नोलॉजी अच्छी हो रही है, तो आपके मिसाइल्स को हिट करने से पहले ही मार देता है एयर डिफेंस सिस्टम। तो ये मिसाइल स्टेल्दी बहुत ज़्यादा होगी और बाकी इसके बारे में जैसी डिटेल निकल के आएगी वो हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा ये जो आपको सेकंड कैट्स हंटर दिखाई दे रहा है, जो कि सबसे साइड में अभी आप देख सकते हैं, इस पे मैंने पॉइंट किया है, ये भी काफ़ी हद तक सिमिलर लग रहा है जिस तरह की मिसाइल मैंने आपको पहले बताई। अब ये मिसाइल है पूरी तरीके से या कोई एक तरीके का स्वॉर्म ड्रोन है, ये 100% इसमें भी अभी श्योरिटी नहीं है, डेटा आएगा तो हम आपको क्लियर करेंगे, पर उसके मिसाइल होने की ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है जो मैंने पहले बताया। इसके मिसाइल या फिर मिसाइल प्लस ड्रोन आप इसे कह सकते हैं फ़िलहाल के लिए, पर ये दोनों का वर्क काफ़ी सिमिलर होगा। पर सबसे बड़ा अट्रैक्शन जिसकी वजह से मैंने कहा कि रशिया, अमेरिका, इसराइल तक भी अभी इस तरह का कुछ नहीं बना पाए हैं या नहीं सोचा उन्होंने, वो है ये मिडिल वाली मिसाइल जो कि आपको दिख रही है। ये एक्चुअल में दोस्तों कोई मिसाइल नहीं है, ये एक स्वॉर्म ड्रोन है। इसका नाम फिलहाल रखा गया है cats अल्फा एस। ये अल्फा एस ही सबसे बड़ा अट्रैक्शन यहाँ पे है। इसमें क्या किया गया है, तो इस अल्फा एस में आप क्लियरली देख सकते हैं कि ये एक टोटल कंबाइन एक ड्रोन की तरह है जिसकी खुद की रेंज 100 किलोमीटर्स तक की होगी। और इसके बाद इसमें लगे हुए अंदर आप देख रहे हैं कि इसके अंदर चार छोटे-छोटे स्वॉर्म ड्रोन्स लगे हुए हैं और ये मिसाइल 100 किलोमीटर तक इंडिपेंडेंटली जाके फिर इन ड्रोन्स को रिलीज कर सकती है। यानी कि आप एक ड्रोन लॉन्च करोगे, फिर वो चार छोटे-छोटे ड्रोन्स को लॉन्च करेगा और उसके बाद उन चार ड्रोन का जो काम है, क्योंकि वो स्वॉर्म ड्रोन्स हैं तो मिसाइल से काफ़ी बेटर परफॉर्म कर सकते हैं, क्योंकि इनके कई तरह के टारगेट्स होते हैं। इनसे आप कोई ग्राउंड टारगेट भी हिट कर सकते हो। दुश्मन ने अगर आपके ऊपर कोई surface to air missile fire की है, ये उनको भी मारने में पूरी तरीके से सक्षम है। साथ ही साथ अगर आपके ऊपर कोई एयर टू एयर मिसाइल भी फायर करता है तो ये उसे भी फ्यूचर में मारने में कैपेबल होंगे। यानी कि ये वाला जो स्वॉर्म ड्रोन होगा, ये आपका चलता फिरता एयर डिफेंस सिस्टम होगा जो कि आपके फाइटर जेट को पूरी तरीके से प्रोटेक्ट करेगा। आपके फाइटर जेट को, आपका जो cats वैरियर जो पहला वाला ड्रोन मैंने सबसे पहले बताया था उसे, ये सबको प्रोटेक्ट भी करेगा और ज़रूरत पड़ने पे दुश्मन पे अटैक भी करेगा। तो ये वाला जो कॉन्सेप्ट था, ये मैंने बताया कि ये अभी तक किसी भी कंट्री ने मेरे हिसाब से शायद नहीं सोचा है इस तरह के कॉन्सेप्ट के बारे में। इंडिया ने सोचा क्योंकि हमारे पास लिमिटेड रिसोर्सेज होते हैं तो हमें उसी में कुछ क्रिएटिव करके चीज़ें बनानी होती हैं। और इस बार ये काम जो किया गया है, ये कॉन्सेप्ट इतना उम्दा क्लास है। आप कहेंगे कॉन्सेप्ट अभी तो बना नहीं, ये वो मैंने आपको पहले बताया कि न्यू स्पेस ने ऑलरेडी काफ़ी काम किया हुआ है, करके दिखाया है कि उनके अंदर कैपेबिलिटी है। HAL मैन्युफैक्चर तो कर सकता है, कुछ भी आप उन्हें बताएंगे, टेक्नोलॉजी देंगे तो कर सकता है। दूसरे तो देशों ने सोचा भी नहीं ऐसा। तो ये काफ़ी यूनिक कॉन्सेप्ट इंडिया ने निकाला है। फ्यूचर में आप देखिएगा कि इसे कॉपी भी लोग करेंगे। जब ये पूरा combat air teaming system develop हो जाएगा आज से 4-5 साल में, तो आप देखेंगे कि फिर भारत को फाइटर जेट्स की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अभी हम कहते हैं ना कि हमारे पास 42 स्क्वाड्रन होने चाहिए, क्योंकि हम सिर्फ फाइटर जेट की बात करते हैं। जब हमारे पास इस तरह का Combat Air Teaming होगा तो हम एक फाइटर जेट से ही 4-5 फाइटर जेट का काम कर सकते हैं। तो हमें फिर इस तरह के सिस्टम्स जो कि सस्ते होंगे, जिनसे नुकसान हमारा कम होगा और पायलट्स का भी नुकसान नहीं होगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और यही फ्यूचर वॉरफेयर है। तो ये सारी चीज़ें जब हम डेवलप कर लेंगे तो हमें 42 स्क्वाड्रन्स की मुझे लगता भी नहीं है कि ज़रूरत पड़ेगी। तो HAL और न्यू स्पेस रिसर्च को हमारी defence gallery और उनके व्यूअर्स की ओर से शुभकामनाएं हैं और बेस्ट ऑफ लक कि आप इस पर अच्छे से मेहनत करें और ये प्रोजेक्ट सक्सेसफुल हो जाए ताकि भारत का भी दुनिया में नाम हो। मैं बता रहा हूँ दोस्तों, ये प्रोजेक्ट जब बन जाएगा ना तो आप देखिएगा दुनिया की सारी कंट्रीज़ जो हैं सब भारत की ओर देखेंगी। कोई भी अभी इसमें सक्सेसफुल नहीं हुआ है। अमेरिका जो है वो इस पर अच्छे से काम कर रहा है। अमेरिका की दो कंपनी है, एक है boeing और दूसरी है क्रेटोस, जो कि इस तरह के ड्रोन्स को, जो हमने cats वैरियर वाला ड्रोन बताया, उस तरह का wingman drone बना रही हैं। लेकिन उसके अलावा जो बाकी चीज़ें मैंने बताई, जो स्वॉर्म ड्रोन की टेक्निक जिससे आप surface to air missile, air to air missile या फिर कोई ग्राउंड टारगेट हिट कर सकते हैं, इस सब कुछ पे अभी अमेरिका ने भी काम नहीं किया है। तो ये काफ़ी अच्छी टेक्नोलॉजी इंडिया ने डेवलप करने की कोशिश की है। उम्मीद करते हैं कि आगे इस पर अच्छा काम हो। आपका क्या कहना है इस video के बारे में, इसमें बताए हुए कंटेंट के बारे में आपको कैसा लगा ये सब कुछ सुन के अपने सुझाव सजेशन में ज़रूर बताएगा। हम aero india में इसी तरह और भी नई नई चीज़ें जो आ रही हैं उसके ऊपर वन बाय वन करके video बनाते रहेंगे डिटेल में। आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। नमस्कार, जय हिंद।